Hello friends, geography through map में जो है आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम साउथ अमेरिका महाद्वीप के जो है फिजिकल एस्पेक्ट्स अब कवर करना शुरू करेंगे। इससे पहले हमने पॉलिटिकल मैप देखा था, जिससे पहले का वीडियो था। इस वीडियो में हम अफ्रीका, वो जो अमेरिका है, साउथ अमेरिका है, उसकी जो प्रमुख झील हैं उनको हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो सबसे फेमस झील जो है वहाँ पे पहली जो झील है जिसका नाम है मराकैबो झील। क्या नाम है? मराकैबो झील। तो ये जो देश है ये है वेनेजुएला, जहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा तेल का जो है डिपॉजिट है। और ये मराकैबो झील जहाँ है ये उसी के करीब में ही अवस्थित है। तो 12,950 वर्ग किलोमीटर की मराकैबो झील जो है दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है। दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है ये। दक्षिण अमेरिका की क्या है ये? सबसे बड़ी झील है। अब दूसरी एक बहुत इम्पोर्टेंट झील है जिसका नाम है टिटिकाका। क्या नाम है? टिटिकाका। तो टिटिकाका जो झील है वो है बोलीविया। ये आप जो देश देख रहे हैं ये, इसको क्या बोलते हैं? बोलीविया और पेरू। ठीक है, ये पेरू है, पेरू इसी के बॉर्डर पे ये क्या है, अवस्थित है, एकदम बीच में। ठीक है, यहाँ पे मान लीजिए। और विश्व की सबसे ऊंचाई पर अवस्थित झील है, विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है। और ये नौका गम्य है। इसका मतलब क्या है कि इसमें नाव चल सकती हैं। ठीक है, नौका गम है या नौगम्य है, इसे नौगम्य भी बोल सकते हैं, नेविगेबल भी बोलते हैं इंग्लिश में। और एक झील है जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, बोलीविया में ही है, इसका नाम है पोपो झील। क्या नाम है? पोपो झील।
ठीक है, पोपो झील है कहाँ पे? ये है बोलीविया में ही है। टिटिकाका जो है बोलीविया और पेरू के बीच में है और मरकाइबो झील कहाँ है? वेनेजुएला में है। तो यही तीन झील जो हैं दक्षिण अमेरिका की सबसे प्रमुख झील हैं। सबसे बड़ी झील कौन सी झील है? मरकाइबो झील है। और सबसे ऊंचाई पर अवस्थित जो झील है उसका नाम टिटिकाका है, जो पेरू और बोलीविया के बीच में है। और पोपो झील जो है ये भी कहाँ है? बोलीविया में है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। बस यही तीन मोस्ट इम्पॉर्टेंट लेक्स हैं साउथ अमेरिका की। और इसके बाद जो है हम नेक्स्ट वीडियो देखेंगे। Thank you, thank you for watching the video.